ये आकाशवाणी है। अब आप विमलेंदु पांडे से समाचार सुनिए। लोकसभा की दो सीटों के लिए हुए उपचुनाव में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों ने एक एक सीट जीती है। कांग्रेस उम्मीदवार अभिजीत मुखर्जी पश्चिम बंगाल में जांगीपुर संसदीय सीट पर विजयी रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की माला राज्यलक्ष्मी शाह ने उत्तराखंड की टिहरी लोकसभा सीट जीती है। अभिजीत मुखर्जी ने अपने निकटतम प्रतिद्वंद्वी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के मुजफ्फर हुसैन को ढाई हजार से अधिक मतों से हराया। जांगीपुर सीट श्री प्रणब मुखर्जी के राष्ट्रपति पद के लिए चुने जाने के कारण खाली हुई थी। उत्तराखंड में श्रीमती माला राज्यलक्ष्मी शाह ने कांग्रेस के साकेत बहुगुणा को पराजित किया। आज के नतीजों के बाद 545 सीटों की लोकसभा में कांग्रेस के सदस्यों की संख्या बढ़कर 206 और भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों की संख्या 115 हो गई है। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा है कि विश्व बाजार में ऊर्जा सहित विभिन्न वस्तुओं की ऊंची कीमतें भारत के विकास और मुद्रास्फीति के लिए एक बड़ा खतरा बनी हुई हैं। जापान की राजधानी टोक्यो में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की वार्षिक बैठक में उन्होंने विश्व अर्थव्यवस्था में छाई अनिश्चितता पर चिंता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि विश्व बाजार में खाद्यान्न की कीमत में हुई भारी वृद्धि एक और बड़ी चुनौती साबित हुई है। वित्त मंत्री ने कहा कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मांग के दबाव पर काबू पाने के लिए अप्रैल से आधार दर में कोई परिवर्तन नहीं किया है और वो आठ प्रतिशत बनी हुई है। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने संसदीय कामकाज में लगातार बाधाएं डालने के मद्देनजर सुझाव दिया है कि सांसदों को सदनों का कामकाज सुचारू रूप से चलाने के लिए नियमों में सुधार की संभावनाओं का पता लगाना चाहिए। उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि विभागों से संबंधित संसदीय समितियों को विभिन्न मंत्रालयों के बजट आवंटनों की मंजूरी के बाद जरूरी निगरानी करनी चाहिए। राष्ट्रपति ने लखनऊ में एक समारोह में कहा कि संसद को विशेष रूप से वित्त से संबंधित विधेयकों पर चर्चा करने के लिए और समय देना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोकतांत्रिक राजनीति में समाज के सभी वर्गों, विशेष रूप से महिलाओं और अल्पसंख्यकों तथा सामाजिक रूप से पिछड़े और आर्थिक रूप से कमजोर लोगों का समग्र विकास सुनिश्चित किया जाना चाहिए। केंद्रीय गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे ने आज श्रीनगर में एकीकृत कमान की बैठक में जम्मू कश्मीर की सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की। हमारे श्रीनगर संवाददाता ने खबर दी है कि दो घंटे तक चली बैठक में नियंत्रण रेखा के पार से घुसपैठ के प्रयास रोकने और पंचायत सदस्यों की सुरक्षा के मुद्दे पर विचार किया गया। इस बैठक में मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला और राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। गृह मंत्री का नियंत्रण रेखा पर अग्रिम चौकियों का दौरा खराब मौसम के कारण रद्द कर दिया गया। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कपिल सिब्बल ने आज नगालैंड के चुमुकेडिमा में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के नए भवन की आधारशिला रखी। इस अवसर पर अपने संबोधन में उन्होंने आशा व्यक्त की कि ये संस्थान नगालैंड के नौजवानों के लिए एक नई शुरुआत साबित होगा। इससे उन्हें उच्च गुणवत्ता युक्त शिक्षा प्राप्त करने और विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के जरिए समृद्धि लाने में मदद मिलेगी। इस नए संस्थान में 240 छात्र हैं, जिनमें 21 नगा नौजवान हैं।
उत्तर प्रदेश में आगरा जिले के सेवला जाट में आज सुबह आग लगने से दो दंपतियों और छह बच्चों सहित दस लोगों की जलकर मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि वे लोग पहली मंजिल पर रह रहे थे। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि उन्होंने गैस सिलेंडर फटने की आवाज सुनी थी। घटना की जांच की जा रही है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।